तो हम लोग पिछली वीडियो में बात कर रहे थे डेमोक्रेसी और डिक्टेटरशिप के बीच में इन बिटवीन कुछ कारणों के कारण मुझे वीडियो बीच में रोकनी पड़ी थी। तो अब मैं वहीं से कंटिन्यू कर रहा हूँ कि राइटर कहता है कि दो प्रकार की सरकारें होती हैं। तो दो प्रकार की सरकारें कौन सी हैं? डेमोक्रेसी और डिक्टेटरशिप। और दोनों में से कौन सी सरकार को बेहतर के उसके लिए वो कुछ वैलिड प्रूफ दे रहा है। क्या कह रहा है देखो, सबसे पहली जो डेमोक्रेसी में हमारे बेनिफिट हैं, according to writer in democracy people have the option to check to keep a check on the government. इसमें सबसे बढ़िया जो चीज़ हमें आज़ादी मिली है वो ये है कि हमें सरकार की कार्य कुशलता के ऊपर या सरकार के काम करने के तरीके के ऊपर एक कंट्रोल रख सकते हैं। कैसे कंट्रोल रख सकते हैं, आगे लाइन पढ़ते हैं फिर मैं उसे कंप्लीट समझाता हूँ। Because it is the people who elects the government, क्योंकि डेमोक्रेसी में ये हम लोग या पब्लिक ही होती है जो सरकार को चुनती है। और अगर किसी सरकार ने वहाँ पे अच्छा काम नहीं किया, अगर हम लोग समझदार हैं तो हम लोग अगली बार उस सरकार को मौका नहीं देंगे, उस कैंडिडेट को मौका नहीं देंगे, हम लोग अगली बार किसी और सरकार को देंगे। तो ये पहला पॉइंट है कि अगर जो गवर्नमेंट हमारे फेवर में काम नहीं कर रही, हमारी पूरी जनता के फेवर में काम नहीं कर रही, तो जनता के पास एक टूल है या एक ऑप्शन है कि वो उस सरकार को अगले टर्न टेन्योर में चेंज कर सकते हैं, उसका विकल्प ला सकते हैं। People have more freedom and liberty and can choose the different government of if the functioning of the government is not good. लोगों के पास ज़्यादा आज़ादी है बोलने की, लिखने की, सुनने की, घूमने फिरने की। हम लोगों के पास ज़्यादा आज़ादी होती है, ज़्यादा हमारे पास राइट्स होते हैं डेमोक्रेसी के अंदर। और यहाँ तक हमारे पास ये राइट भी है कि अगर हम लोग सरकार की कार्यकुशलता से खुश नहीं है, हम लोग अगली बार उस सरकार को बदल भी सकते हैं। तो डेमोक्रेसी यहाँ तक हम लोगों ने की है कि डेमोक्रेसी क्या है, लोगों के द्वारा, लोगों के लिए और लोगों के द्वारा चलाई गई सरकार। For the people, by the people and for the to the people. ठीक है, तो यहाँ पे जो गवर्नमेंट होती है वो लोगों के द्वारा चुनी जाती है। अच्छी और बुरा होना हमारी समझ के ऊपर डिपेंड करेगा। अगर हम लोगों ने काम के आधार पे वोट दे के इंसान को चुना है तो अच्छी सरकार चुनाएंगे, और अगर हम लोगों ने पैसा, जात पात या और ऐसी किसी लालच में आके अपनी वोट दी है तो हम लोग ख़राब सरकार चुनेंगे। इसमें ज़्यादा आज़ादी होती है, ज़्यादा हम लोगों के पास फ्रीडम लिबर्टी होती है, और यहाँ पर हमारे पास ये ऑप्शन भी होती है अगर हम लोग चाहे तो अगली बार सरकार को बदल भी सकते हैं। और दूसरी तरफ हम लोग डेमोक्रेसी के प्रॉस एंड कॉन्स देखेंगे। On the other hand, on the other hand, On the other hand, in democracy, what the dictator dictates is treated as a law. वो कह रहा है कि डेमोक्रेसी में क्या है, जो वहाँ के तानाशाह ने कह दिया वही कानून बन जाता है। लोगों के लिए कानून और है, उनके अपने लिए कानून और है। ये हो सकता है कि आ, हम लोगों में से किसी ने कोई क्राइम किया तो हमें सज़ा दे दी जाए और उसी की फैमिली में से किसी ने कोई काम किया है, वही गुनाह किया है, तो वो सज़ा को माफ़ भी कर सकता है। यानी कि डेमोक्रेसी में क्या था, सभी के लिए इक्वल राइट्स हैं, इक्वल लॉ है। बट यहाँ पे जो लॉ है वो जो डिक्टेटर कहता है उसे ही कानून माना जाता है। There is no option to change the government. यहाँ पे हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होती कि हम लोग सरकार को चेंज करें। Sometime there may be some liberty more than democracy, but we don't have the power to express our self. कई बार कुछ लोगों को वहाँ पे डेमोक्रेसी से कुछ ज़्यादा आज़ादी मिल जाती है, बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती है कि हम लोग वहाँ पे अपनी अभिव्यक्ति को व्यक्त नहीं कर सकते, अपने विचारों को व्यक्त नहीं कर सकते। हमें उसके हाँ में हाँ मिलानी पड़ती है। अगर हम लोग किसी जगह पे आकर ना करते हैं या हम लोग डिक्टेटर की बात के विरुद्ध कुछ बोलने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पे ये चीज़ मुमकिन नहीं हो पाती। और इसीलिए वहाँ पे हम सबसे मेन चीज़ यही है इस पॉइंट के अंदर कि हम लोग अपने विचारों को बाहर व्यक्त नहीं कर सकते। हमें डर रहेगा कि यहाँ पे तो हम लोग डेमोक्रेसी में तो हम लोग सरकार के खिलाफ भी बोल देते हैं, सरकार ये नहीं कर रही वो नहीं कर रही, बट डिक्टेटरशिप में अगर बोलेंगे हम लोगों को मार दिया जाएगा। So we can say that from the above thoughts, uh, so from the above thoughts there are few, uh, though there are uh, from the above though there are few shortcomings uh, of democracy, but still it can be considered as uh, as the best form of. वो कह रहा है कि यहाँ पर नो डाउट डेमोक्रेसी में बहुत सारी कमियाँ होंगी, कुछ कमियाँ होंगी, जैसे हमारे देश में काफ़ी सारी कमियाँ हैं, बराबर राइट्स नहीं है, करप्शन है, कुछ और ऐसी चीज़ें हैं। बट वो कह रहा है कि इन कमियों के बावजूद भी अगर हमें ऑप्शन दी जाए भी हम किस सरकार को चुनेंगे, तो शायद हम में से ज़्यादातर लोग डेमोक्रेसी को ही चुनेंगे। क्यों? क्योंकि डेमोक्रेसी में सबसे बड़ी आज़ादी होती है अपने विचारों को बिना किसी डर से कहना, लिखना और व्यक्त करना, और डेमोक्रेसी हमें ये चीज़ दे देती है, बट डिक्टेटरशिप हमें ये चीज़ नहीं देती। इसीलिए हम लोग डेमोक्रेसी को ही बेस्ट टाइप ऑफ गवर्नमेंट मानेंगे, राइटर के अकॉर्डिंगली भी और हमारे अकॉर्डिंगली भी, चाहे उसमें कुछ कमियां मौजूद हैं। उसके बाद राइटर फिफ्थ पॉइंट पे आते हैं हम लोग।
Next he talks about the type of progress and real meaning of progress. अब वो विकास की बात करता है और विकास का असली मकसद क्या है। कुछ लोग विकास ये मानते हैं साइंस और टेक्नोलॉजी में विकास होना हम लोग विकसित हैं। कुछ लोग ये मानते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का जो रहने सहने का तरीका है वो हाई हो जाए, हाई लिविंग स्टैंडर्ड्स हो जाएं तो हम लोग विकसित कहलाएंगे। कुछ लोग ये मानते हैं कि मेरे पास ज़्यादा बढ़िया पैसे, ज़्यादा बढ़िया कपड़े, खाने के लिए बेहतर खाना, रहने के लिए बेहतर घर, गाड़ी वगैरह है तो वो विकसित है। क्या राइटर के अकॉर्डिंगली यही विकास है? अगर ये विकास है तो क्यों है, अगर ये विकास नहीं है तो राइटर के अकॉर्डिंगली असली विकास क्या है? क्या इन चीज़ों का, ये दुनियावी पदार्थवादी चीज़ों का विकास ही विकास है, या राइटर और कोई इत्तेफाक रखता है यहाँ पे? देखो, he gives us the example that progress which we have received till here is not made in a day. पहले वो ये बता रहा है कि आदि मानव से लेकर यहाँ तक जितना हम लोगों ने विकास किया है वो एक दिन में नहीं हुआ कि हम लोगों ने एक दिन में सोचा कि हम लोग कंप्यूटर, मोबाइल, इंटरनेट जैसी चीज़ बना लेंगे। हम लोगों की हज़ारों सालों की कड़ी मेहनत है, मिलजुल के काम किया है, वो चीज़ है। यानी कि जहाँ पे आज हम लोग खड़े हैं वो हज़ारों सालों की सख्त मेहनत का नतीजा है, इसीलिए हम लोग आज इस जगह पे खड़े हैं। इसीलिए वो कहता है कि इसे, इस प्रोग्रेस को, पहली चीज़ हमें है कि विकास होता कैसे, वो कहता है एक दिन में नहीं होता, इसे सालों लग जाते हैं। It it took centuries of hard work done together by our ancestors to reach here. वो कह रहा है कि यहाँ इसे सदियाँ का कड़ा मेहनत लगी हमारे पूर्वजों के द्वारा, और कैसी मेहनत, मिलजुल के की गई मेहनत का नतीजा है कि आज हम लोग जहाँ पे हमारे पूर्वज थे वहाँ से आगे खड़े हैं। हर जनरेशन जो है वो अपने पिछली जनरेशन से आगे जाती है, और इसका मेन बेस क्या है कि ये हर जनरेशन को अपनी पिछली जनरेशन से हाई सोच रखनी पड़ेगी। अगर हम लोग हाई सोच ना रखते, अपनी सोच में जनरेशन बाय जनरेशन, पीढ़ी दर पीढ़ी हम लोगों ने सोच में विकास ना किया होता तो शायद आज भी हम लोग जंगलों में आदि मानव ही होते। बट जैसे जैसे पीढ़ियाँ बढ़ती गई इंसान की, वैसे वैसे हमारी सोच भी विकसित होती गई। इसीलिए हम लोग आदि मानव से आज मॉडर्न मैन, एडवांस्ड मैन कहलाने के काबिल बने हैं। He also state that high ends can never be achieved by foul means and violence. फिर वो एक और बात कह रहा है इसी पॉइंट में, अभी प्रोग्रेस की डेफिनेशन ही उसने दी अपनी, अभी हम लोगों ने अपनी तरफ से बात की है। फिर वो एक और बात कह रहा है, वो ये बात कह रहा है कि अगर हम लोग बड़ी प्राप्तियाँ करना चाहते हैं तो उसके लिए गलत और वायलेंट हिंसा वाले रास्ते जो हैं वो सही नहीं है। गलत रास्ता अपनाएंगे, बड़ी जल्दी ऊपर जाएंगे और उससे दुगनी तेज़ी से हम लोग नीचे जाएंगे। बड़ी जल्दी विकास कर लेंगे, चीटिंग करके हम लोग बड़े अच्छे से नंबर ले गए, बट जब इंटरव्यू आई हम लोग बड़े आराम से इंटरव्यू से बाहर हो गए। क्यों? क्योंकि वहाँ पे तो बंदे की नॉलेज बोलेगी, वहाँ पे पर्ची नहीं बोलेगी। इसी प्रकार से राइटर यहाँ पे यही कहना चाहता है कि हम लोगों ने अगर अपनी मंजिलें हाई रखी हैं तो हमें रास्ते भी उच्च कोटि के अपनाने पड़ेंगे। इसके लिए उसने एग्जाम्पल दी है गौतम बुद्ध की, अशोका की, गुरु नानक देव जी की, महात्मा गांधी की। ऐसी एग्जाम्पल दी हैं जिन लोगों ने कड़ी मेहनत से, ठीक है, जिन लोगों ने कड़ी मेहनत से जो चीज़ें बाकी नहीं कर पाए, उन लोगों ने उन चीज़ों को मुमकिन करके दिखाया, समाज में एक क्रांति ला के दिखाई। इसमें भगत सिंह का नाम भी आ सकता है, इसमें बहुत सारे ऐसे क्रांतिकारी नाम आ सकते हैं, अब्दुल कलाम का नाम आ सकता है, जिन्होंने अपनी सख्त मेहनत से सही रास्ते पे चलते हुए दुनिया और समाज के विकास में अपना बड़ा ही अहम योगदान डाला। तो इस प्रकार से राइटर इस पॉइंट में ये क्लियर कर देता है कि विकास उसके राइटर ये क्लियर कर देता है कि विकास तो हम लोग बाद में समझेंगे, विकास करने के लिए सबसे पहले हमें ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि रास्ता सही अपनाएं। अगर रास्ता सही होगा तो अपने आप जो परिणाम है वो बेहतर होंगे, अगर रास्ता सही नहीं होगा तो परिणाम भी बेहतर नहीं होंगे। तो आज हमारा लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। लेसन के अगले पॉइंट्स हम लोग अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। टिल then thank you, और don't forget to like, subscribe and share my.